आस्था की नुमाइश लगाकर, आज आस्था का बवंडर बनाकर, मीडिया में तमाशा बनाकर एक ड्रामा खड़ा करेंगे जिससे कि वोट बटोरने में आसानी हो। ये रोटी रोजी के धंधे ढूंढ रहे हैं अपने लिए। का विकास हो रहा है, दादागिरी का, धर्म जाति के झगड़ों का विकास हो रहा है, महिलाओं को बेइज्जत करने का विकास हो रहा है, बेरोजगार बनाए जाने का विकास हो रहा है। विकास के लिए मंदिर चाहिए ताकि हमारे लड़के वहाँ भीख मांग सकें या हाथ में डंडा देकर उन्हें गौरक्षक बनाकर गुमराह करके नशा करके मुसलमानों पर अटैक करवा दिया जाए। ये विकास मंदिर के बनने से होगा। मीडिया को डूब के मरने की बात है, पूरा विश्व देख रहा होगा और वो तू तू कर रहा होगा। ये वही करेंगे जो इनके आका इनको कहेंगे आज कौन सा तांडव रचना है, आज किसको दिखाना है और किसको छुपाना है। ये है इनका राम राज, इसको कहेंगे बेशर्मी का राज। ये क्या कर रहे हैं, इनको इतिहास माफ नहीं करेगा। ये तानाशाही ज्यादा नहीं चलेगी। इन्हें लगता है ये अमर होकर आए हैं, ये कभी जाएंगे नहीं, कभी मरेंगे नहीं, तो ये इनका भ्रम है। जनता जब शेर की दहाड़ के साथ उठ खड़ी होगी तब इनका नामो निशान खत्म हो जाएगा।
नमस्कार, मैं BEAUTY GIRI और आप देख रहे हैं JANHit AWAZ। जिस तरीके से सुबह से नेशनल मीडिया पर प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI की महिमा मंडन हो रही है, वहाँ अयोध्या पहुँचे हैं और वहाँ पर उनके भाषण चल रहे हैं और पूरा मीडिया जो है वो महिमा मंडन कर रहा है। नाम बदल दिए हैं रेलवे स्टेशन के और एयरपोर्ट के भी नाम बदल दिए गए। इन सारी घटनाओं को किस तरीके से देखती है, क्या कहेंगे इस पे आप?
बेहद शर्मनाक, बेहद शर्मिंदा करने वाली ये, अ, घटनाएं हैं और ये मीडिया को डूब के मरने की बात है। पूरा विश्व देख रहा होगा और वो तू तू कर रहा होगा, क्योंकि आज डेमोक्रेटिक युग में, सेकुलर सिस्टम में और वैज्ञानिक युग में इन सब बातों पर जो चलता है, जो इन चीज़ों को लेकर ड्रामा करता है, दिखावा करता है और देश की समस्याओं के समाधान की बजाय, है ना, ब-, बच्चों की शिक्षा, चिकित्सा, बिजली, पानी है, उनकी बजाय, बेरोजगारी के मुद्दे उठाने की बजाय मीडिया अगर उस महिमा मंडन में लगा हुआ है, अगर मीडिया चरण वंदना में लगा हुआ है, तो ये मीडिया मीडिया नहीं है। ये वो चारण भाट हैं जो पहले राजा महाराजाओं के राज में हुआ करते थे। वो चारण भाट राजा की जब, जब वो लिखते थे ग्रंथ, उनके, उनके उसमें, उनकी खुशामद में, उनकी बड़ाई करते हुए, तो राजा उनके मुंह पे अशर्फी दे के मार देता था, राजा उनके मुंह पे मोतियां मार देता था। आज यही हो रहा है। आज इनको, अ, मेन स्ट्रीम मीडिया को एडवर्टाइजमेंट सरकार से चाहिए, आज इन्हें कॉरपोरेट के, अ, वो प-, पैसे से मीडिया चल रहे हैं। तो ये वही करेंगे जो इनके आका इनको कहेंगे, क्योंकि सुबह 10 बजे इनको ब्रीफिंग आ जाती है कि आज कौन सा तांडव रचना है, आज किसको दिखाना है और किसको छुपाना है। आज अगर साक्षी मलिक रो रही हैं तो उसका नाम नहीं आने देना है, आज अगर कहीं पर कुछ, अ, गलत हो रहा है तो उसको सामने नहीं दिखाना है। आज तुमने MODI का दिखाना है क्योंकि वो विष्णु का अवतार है, क्योंकि वो आज राम मंदिर बनाने के लिए निकला है। आज राम मंदिर बनाकर वो सारे देश के 60 करोड़ युवाओं को रोजगार दे देगा। वो राम मंदिर बनाकर सारे बच्चों को जो सड़क पर भीख मांग रहे हैं उनको उनको सबको राजगद्दी पर बिठा देगा। आज इस पूरे देश की महिलाएं जो आज मणिपुर में नंगी घुमाई जा रही हैं या पहलवान बेटियां घसीटी जा रही हैं या रोज बलात्कार हो रहे हैं या रोज किसान आत्महत्या कर रहे हैं, एक दिन में 27 किसान, रोज युवा बेरोजगार होकर आत्महत्या कर रहे हैं, वो सारे खत्म हो जाएंगे। ये है इनका राम राज, इसको कहेंगे बेशर्मी का राज। एक तरफ हाहाकार मचा हुआ है, ये देखिए बेचारे वो जो अग्निवीर।
विकास हो रहा है भारत में, राम मंदिर बन रहा है, विकास हो रहा है, मथुरा में बांके बिहारी मंदिर का कॉरिडोर बढ़ाया जाएगा, ये सब विकास ही तो है।
आप जानते हैं कितने कितने लोगों की रोटी रोजी छीनी जाती है जब ये कॉरिडोर बनाते हैं कॉरपोरेट के लिए, कितने घर उजड़ते हैं। अभी देखा नहीं लखनऊ में वो बना रहे थे, कितने घर उजाड़े वो आ, लोग जो है पचास पचास साठ साठ साल से रह रहे थे। लखनऊ का रिवर फ्रंट बनाने के लिए, ऐसे ही कॉरिडोर बनाने के लिए ये दुकानों को उजाड़ते हैं, रोजी रोटी छीनते हैं और लोगों के घर तोड़ते हैं। ये क्या कर रहे हैं? इनको इतिहास माफ़ नहीं करेगा। ये तानाशाही ज़्यादा नहीं चलेगी ये एक ना एक दिन, क्योंकि ये साइंस का नियम है, प्रकृति का नियम है। Nothing is permanent, only change change is permanent. तो ये चेंज का अगर संदेश नहीं समझते हैं और इन्हें लगता है कि ये अमर होकर आए हैं, ये कभी जाएंगे नहीं, कभी मरेंगे नहीं, तो ये इनका भ्रम है। जनता जब शेर की दहाड़ के साथ उठ खड़ी होगी तब इनका नामो निशान खत्म हो जाएगा। और इन्हें
प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि देखिए पोस्टर भी आए हैं, विकास और विरासत का साझा ताकत जो है भारत को 21वीं सदी में सबसे आगे ले जाएगा।
ले जा रहा है ना, एक सौ बारहवें नंबर पे भूखमरी में देश है। ले जा रहे हैं ना कि 60 करोड़ युवा बेरोजगार हैं। ले जा रहे हैं ना कि पूरे वर्ल्ड की यूनिवर्सिटीज़ में एक भी भारत की यूनिवर्सिटीज़ का 300 तक एक भी नाम नहीं है भारत की यूनिवर्सिटीज़ का, और जो है उनको ये देशद्रोहियों का अड्डा बताते हैं।
हम्म। हम्म।
जामिया और जेएनयू अगर हैं, एएमयू अगर हैं विश्व में कहीं थोड़ी बहुत 300 के बाद की लिस्ट में, तो ये उनको कहते हैं देशद्रोही पैदा हो रहे हैं यहाँ पे।
हम्म।
देशद्रोही ये खुद हैं और देश की जनता को, उन युवाओं को देशद्रोही बताते हैं। विकास हो रहा है, किस चीज़ का विकास हो रहा है? बेशर्मी का विकास हो रहा है। किस चीज़ का विकास हो रहा है? दादागिरी का, धर्म जाति के झगड़ों का विकास हो रहा है, महिलाओं को बेइज्जत करने का विकास हो रहा है, पढ़ाई बर्बाद करने का विकास हो रहा है, अनपढ़ गंवार रखने का विकास हो रहा है, बेरोजगार बनाए जाने का विकास हो रहा है। पकौड़े तलो या चाय बेचो या कोई और ऐसा ही झाड़ू लगाने का काम या दूसरा ऐसा कोई काम करो, नौकरी मत मांगो, ये विकास हो रहा है।
राम मंदिर बन रहा है, वहां भी तो तमाम व्यापारी लोग अपना ठेला लगाएंगे, दुकानें खुलेंगी, तो व्यापार का विस्तार हो रहा है राम मंदिर से, तमाम चीजें वहां पर विकास होंगी।
हाँ, विकास के लिए मंदिर ही तो बचे हैं, विकास के लिए यूनिवर्सिटियां नहीं चाहिए, विकास के लिए आईआईटीज नहीं चाहिए, विकास के लिए हॉस्पिटल्स नहीं चाहिए, आईआईएमएस नहीं चाहिए, एआईएमएसएस ये एम्स नहीं चाहिए। विकास के लिए मंदिर चाहिए ताकि हमारे लड़के वहाँ भीख मांग सकें, गाने बजा सकें और हमारे बच्चे जो हैं वो कांवड़ लाने वाले कांवड़िए बना दिए जाएं या हाथ में डंडा देकर उन्हें गौरक्षक बनाकर गुमराह करके नशा करके मुसलमानों पर अटैक करवा दिया जाए। ये विकास मंदिर के बनने से होगा, मंदिरों से ये विकास होंगे। आईआईटी से, एम्स से और आपकी यूनिवर्सिटियों से, स्कूल कॉलेजों से जो विकास होगा वो तो विश्व में नाम कमाएगा ना। ये विकास तो विश्व में भारत को नीचे से नीचे लेता जाएगा। कौन सा इस्लामिक देश या कौन सा धार्मिक देश, हिंदू राष्ट्र नेपाल है ना, कितना विकास हो रखा है, ये बना देना, इसे हिंदू राष्ट्र डिक्लेयर कर दे, कितना विकास होगा, कितना नाम कमा लेगा। कौन सा इस्लामिक राष्ट्र ऐसा है जो आज इजराइल के सामने खड़ा हो पा रहा है? कौन सा ऐसा इस्लामिक राष्ट्र है जो चैलेंज कर दे AMERICA की गुंडागर्दी को, इजराइल की नरसंहार को? क्यों नहीं कर रहे हैं? क्योंकि उन्होंने अपनी बुद्धि को, अपनी टैलेंट को, अपने डेवलपमेंट को उस अंधे कुएं में धर्म की उसमें धकेल रखा है। भारत को भी उसी तरफ धकेला जा रहा है। छिहत्तर साल की जो कमाई थी उसको आज राम मंदिर के नाम पर, ऐसे ही बवंडरों के नाम पर बर्बाद और तबाह करने का काम ये सरकारें कर रही हैं और इसे इतिहास माफ नहीं करेगा।
लाखों हिंदुओं की आस्था है राम मंदिर में, किसी को धकेल के थोड़ी भेजा जा रहा है। जिसकी मर्जी होगी वो जाएगा, जिसको नहीं जाना होगा वो मत जाएगा। वो जिनकी आस्था है वो जा रहे हैं।
देखिए, आस्था घर के लिए होती है, खुद के लिए होती है, अपने विचार के लिए होती है। आस्था वोट बटोरने के लिए उसका नुमाइश नहीं लगाई जाती। आज आस्था की नुमाइश लगाकर, आज आस्था का बवंडर बनाकर, मीडिया में तमाशा बनाकर, सत्तर अस्सी हजार करोड़ रुपए खर्च करके जनता के हलक में से वो टैक्स पेयर का पैसा निकालकर वो एक ऐसा तमाशा खड़ा किया जा रहा है जिससे किसी का कोई भला नहीं होने वाला। कौन आस्था के नाम पर वहां जाकर अपने घर परिवार को छोड़कर या अपने रोटी रोजी की चिंता को छोड़कर वहां जाकर कोई आस्था का क्या पोषण करेगा? आस्था तो हर एक इंसान की इंसानियत के प्रति होनी चाहिए। धर्म मानते हो कोई भी मानिए, राम को मानिए, अल्लाह को मानिए, ईसा को मानिए, कोई तो किसी ने तो कुछ मना नहीं किया, लेकिन आप राम को मनाएंगे, मानने के लिए एक ड्रामा खड़ा करेंगे जिससे कि वोट बटोरने में आसानी हो, जिससे कि चौबीस के चुनाव में एक मुद्दा बनाएं कि देखो राम मंदिर बना दिया, देखो तीन सौ सत्तर हटा दिया, तीन सौ सत्तर हटा दिया अपने आकाओं के लिए, कॉरपोरेट को वहाँ पर सस्ती जिमे ज़मीनें खरीदने के देने के लिए, वहाँ पर अखरोट, बादाम और खुबानी के बाग देने के लिए, वहाँ पर पूरे के पूरे ये सेब के और उनके बहुमूल्य ज़मीनें बेचने के लिए।
370 से और किसी का कोई लाभ नहीं हुआ। इसी तरह राम मंदिर में करोड़ों करोड़ों रुपए की करोड़ लाखों करोड़ रुपए का हेरा फेरी खुद इसके इस जो राम मंदिर ट्रस्ट बना है उसने करी है। ये रोटी रोजी के धंधे ढूंढ रहे हैं अपने लिए, अपने लिए आरएसएस के लिए और अपने अपने जो इनके गुर्गे हैं उनके लिए, कॉरपोरेट के लिए बर्बाद कर रहे हैं ये आम जनता को। वहाँ पर भी कोई नहीं वहाँ पर रोजगार मिल रहा है। आप कह रहे हो ना जो कि वहाँ पर भी रोजगार मिल रहा है। आप करने के काम छोड़कर केवल वो काम करेंगे। आप अपने घर में देखिए ना, आप अपने घर को तोड़कर केवल एक मंदिर बनाकर छोड़ दीजिए, कहाँ कोई सोएगा, कहाँ कोई रहेगा, कहाँ कोई खाएगा, वो सब खत्म। और घंटी बजाइए, भीख मांगिए उसके आगे खड़े होकर। ये ये मंदिर करेगा ना, ये यही मंदिर है, मंदिर बनकर यही होगा।
हम्म।
और क्या होने वाला है बताइए तो, बताइए कौन सा बड़ा काम हो जाएगा मंदिर बन जाने से? बताइए किसको रोजी रोटी मिल जाएगी, किसकी बुजुर्गों की वहाँ पर सेवा हो जाएगी। तो ये ये चीजें हैं। ये धर्मांधता जो है ना, ये इंसान की आ, एक ऐसी कमजोर कड़ी है जिसको इन्होंने वोट के लिए भुनाने का एक जो मुलम्मा रचा है। और ये राजनीतिक चेतना के अभाव के कारण यहाँ की जनता उसके पीछे चल रही है। लेकिन सब मूर्ख नहीं है। ये ये बेशर्मी तो मैं कहूँगी इस, इस विपक्ष की है जो लोगों को जागरूक नहीं कर पा रही है। उन्हीं की ढपली का अब सुनेंगे वहां बैठकर भाषण।
हम्म।
क्यों नहीं ये खड़े होकर जनता के बीच में जाकर इस आवाज को बुलंद करते कि हमें रोटी रोजी चाहिए, हमें शिक्षा चिकित्सा चाहिए, हमें यूनिवर्सिटियां चाहिए। तुम यूनिवर्सिटियों को तुम बेचते जा रहे हो, यूनिवर्सिटियों को तुम प्राइवेट करते जा रहे हो और मंदिर बनाकर तुम यहाँ किसका किसका भला करने वाले हो। ये होना चाहिए जनता का।
तो 22 जनवरी को राम मंदिर का उद्घाटन होने जा रहा है और उसको लेकर तमाम तरह की जो है तैयारियां चल रही है और आज प्रधानमंत्री अयोध्या खुद पहुंचे और तमाम भाषण दिए और वहां पर जाकर तमाम चीज़ें की। उस पूरी बातचीत पर, इसी पर हमने मैम से बात की और पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिए। कैमरामैन आशीष के साथ BEAUTY GIRI.